दोस्तों, आज की कहानी है माँ अगर मेरे लिए मायके का दरवाजा खुला नहीं है तो कोई बात नहीं। दोस्तों, कहानी शुरू करने से पहले अगर हमारे चैनल को subscribe नहीं किया हो तो कर लीजिए ताकि आपके पास पहुंचे हर नया वीडियो। तरुणा की माँ सुना है तरुणा आजकल यही है, इतने दिन तो वो कभी मायके में नहीं रही, सब कुछ ठीक तो है। पड़ोस की सुमन बहन की बेटी भी इसी तरह पहले पंद्रह दिन के लिए आई, फिर महीनों दिन रही, अब देखो मायके की होकर रह गई। तभी तो घर में मुंह छुपाए बैठी रहती है, बाहर तक नहीं निकलती है। ईश्वर किसी कोई ऐसा दिन ना दिखाए। कमला जी सी उसकी पड़ोसन सुभाषिनी से बोली। कमला जी की बात को बदलते हुए बोली, दामाद जी अभी कुछ महीनों के लिए बाहर गए, इसलिए तरुणा यहाँ आ गई, कभी यहाँ रहती नहीं तो मुझे भी अब अच्छा लग रहा। छोड़िए उसकी बात, आप अपनी बेटी की बात बताइए। सुना है आपका दामाद उसे लेने आया, लेकिन आपकी बेटी ने जाने से इनकार कर दिया। सुभाषिनी मुंह बनाते हुए वहां से चली गई। तरुणा का भाई नवीन बोला, अब ये सब बातें सुनने की आदत डालो माँ, क्योंकि आपकी बेटी आपको कहीं मुंह दिखाने लायक नहीं छोड़ेगी। सुना कल ब्रोकर के पास गई थी अपने लिए अलग घर देखने के लिए। कमला जी आश्चर्य से अपनी बेटी की तरफ देखने लगी। नवीन तरुणा से बोला, आखिर आपको अपने पति का घर क्यों छोड़ना पड़ा? आपने ऐसा क्या कर दिया कि वे आपके साथ रहने को तैयार नहीं है? आप ये मत समझना कि हम आपके मायके वाले तो आपका पक्ष लेंगे, जरूरी नहीं कि हर बार लड़की भी सही हो। तरुणा बोली, सब कुछ जानते हो फिर मेरे मुंह से क्यों सुनना चाहते हो? वो किसी और के साथ अपना नया रिश्ता बना रहे, आए दिन शराब के नशे में वह मुझ पर हाथ उठाते थे, फिर मैं उस घर में कैसे रह सकती हूँ। कमला जी बोली, बेटा औरत को समझौता करना आना चाहिए, हर रिश्ते में ऊंच नीच होती है। अगर हर औरत इसी तरह अपने पति से लड़कर मायके आ जाएगी तब तो किसी का घर नहीं बसेगा। दामाद जी ने तुमसे माफी मांगी और उन्होंने कहा भी है कि वह कभी भी तुम पर हाथ नहीं उठाएंगे। अगर हम दुनिया में नहीं होते तो तुम क्या करती, यही सोचकर तुम अपने पति के घर में रह लेती। तरुणा बोली, माँ अगर मेरे लिए मायके का दरवाजा खुला नहीं है तो कोई बात नहीं, मैं अपने लिए छोटा ही सही पर अपने स्वाभिमान का दरवाजा खुद बनाऊंगी। आपने इतना पढ़ा लिखा दिया वही मेरे लिए बहुत। क्या भाई नहीं समझता तो समझ में भी आता, क्योंकि हर मर्द दुनिया में एक जैसी होते, पर आपसे ये उम्मीद नहीं थी। नवीन बोला, आप माँ को इमोशनली ब्लैकमेल मत कीजिए। कुछ दिन की बात अगर होती तो आप यहाँ रह सकती थी, पर मेरे भी खर्चे, पापा को जो पेंशन मिलता वह उनकी दवाई में खर्च हो जाता। मैं अकेला क्या क्या संभालूंगा। तरुणा चुपचाप वहां से चली गई। मां नवीन से बोली, मैं तो कहती हूँ थोड़े दिन ठहर कर इसकी दूसरी शादी करवा लेते हैं, वरना मुंह छुपाना पड़ेगा। समाज में लोग कहेंगे बेटी को घर में बैठाकर उसकी कमाई खा रहे हैं, कितना पैसा खर्च करके इसका ब्याह किया और ये तीन साल में मुंह उठाकर चली आई। वक्त बीता, तरुणा अपनी नौकरी के लिए इधर उधर हाथ पैर मार रही थी। कुछ समय बाद एक रोज वह माँ से बोली, माँ शादी के पहले जहाँ मैं नौकरी करती थी मैंने वहाँ अप्लाई किया था, वह मुझे वापस नौकरी पर रखने को तैयार है। अब मैं आप लोगों पर बोझ नहीं बनूंगी, क्योंकि अगर मैंने शादी नहीं की तो मुझे मुंह छुपाना पड़ेगा। आपको यही लग रहा, पर मैं अपना मुंह क्यों छुपाऊं, अब मैंने कोई गलती की ही नहीं है। कमला जी बोली, तुम अपने बारे में सोच रही हो, अपने भाई के बारे में नहीं। तुम अगर यहाँ रहोगी और समाज में ये बात फैल गई तो अच्छे घर की लड़की का रिश्ता तुम्हारे भाई के लिए नहीं आएगा। तुम क्या चाहती हो, जैसे तुम रह रही हो वैसे तुम्हारा भाई जीवन भर अकेला रहे। तरुणा बोली, आपकी सोच कितनी पुरानी है कि अगर मैंने शादी नहीं की तो मुझे मुंह छुपाना पड़ेगा और ये जो मेरा भाई खड़ा होकर मुझ पर उंगली उठा रहा, समझ में नहीं आता यहाँ अपना कौन है और पराया कौन। जब अपनी दुश्मन बन जाए तो अकेली औरत कहाँ जाएगी। नवीन बोला, आपको क्या समझ में आएगा, आप तो यहाँ आराम से रहेगी, दुनिया की नज़रों का सामना तो मुझे करना पड़ेगा। मर्द अकेले रहे तो समझ में भी आता, आपने अकेले रहने का फैसला कैसे कर लिया। तरुणा बोली, उम्र में तुम मुझसे छोटे हो, पर कितनी जल्दी तुमने उंगली मुझ पर उठा दी। जब अपनी दुश्मन बन जाते तो कोई क्या कहे। औरत के चरित्र पर जब उंगली उठाने का वक्त आता तो हर मर्द एक हो जाते। कोई भी मर्द दुनिया से अलग कैसे हो जाता है। मर्द अकेले रहे तो स्वाभिमानी और औरत अकेली रहे तो बदनामी, ये कहाँ लिखा है। दो दिन बाद तरुणा को अपनी एक पुरानी सहेली मिली जो किराए के मकान में अकेली रह रही थी। उस घर का एक कमरा खाली था और उसने तरुणा को वहां आने का सुझाव दिया और तरुणा भी मान गई, क्योंकि मायके में इतनी जिल्लत सहने से अच्छा था कि वह अपने लिए एक अभिमान का कमरा ढूंढ ले। तरुणा अपने सामान के साथ चली गई। मायके आना जाना उसने छोड़ दिया। हाँ, फोन करके अपने माता पिता का हालचाल लेती रहती थी और अपने पति से अलग होने के लिए उसने तलाक की अर्जी कोर्ट में डाल दी थी। उस छोटे से कमरे में तरुणा को हर तरह की आज़ादी थी। अब उसे मुंह छुपा कर रहना नहीं पड़ता था। सर उठाकर वो अपनी जिंदगी जो अपने दम पर जीने लगी, क्योंकि जब मर्द अकेले रह सकते तो औरत अपने दम पर अपना भविष्य क्यों नहीं लिख सकती। कुछ सालों में तरुणा की तरक्की से उसकी मां की सोच को गलत साबित कर दिया। उसका भाई विवाह के उपरांत ऐसा बदला कि उसके माता पिता को अपनी भूल का एहसास हुआ। परेशानियों में जिस मां ने अपना पल्ला बेटी से झाड़ लिया था, वो बेटी आगे बढ़कर हमेशा मां की मदद करती थी। तरुणा ने उसे अपना कर्ज नहीं अपना फर्ज समझकर निभाया। दोस्तों, ये कैसी मानसिकता जहाँ माता पिता को अपने बच्चे की भावनाओं को समझना चाहिए, वह समाज के डर से गलत बात को सहने के लिए बच्चे पर दबाव डालते हैं। ऐसा क्यों कि मर्द अकेले रहे तो स्वाभिमानी बनता और औरत अकेली रहे तो बदनामी होती।